दोस्तों, आज के इस वीडियो से बात करने वाला हूँ Realme 9 series के स्मार्टफोन के बारे में आई हुई कुछ नई डिटेल्स के बारे में। अब यहाँ पर कल मैंने आपको Realme 9i smartphone की लाइव इमेज दिखाई थी और यहाँ पर इस स्मार्टफोन के कुछ फीचर्स के बारे में डिटेल बताया था। अब ये जो स्मार्टफोन है आज यहाँ पर TKDN certification site पर ऑनलाइन सर्टिफाई हो गए हैं, जिससे इनके प्रोसेसर के बारे में, इनकी नेटवर्क कनेक्टिविटी के बारे में काफी कुछ डिटेल आ चुकी है। साथ में यहाँ पर इन स्मार्टफोन के लॉन्च टाइम के भी बारे में मुकुल शर्मा की तरफ से कुछ जो चीजें हैं वो यहाँ पर कंफर्म की गई हैं, जो कि आज के इस वीडियो में आपके साथ में शेयर करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। इसके साथ अगर आपने अभी तक यार चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, बात करूं Realme 9 series के स्मार्टफोन के बारे में तो यहां पर मैं आपको ये इन्फॉर्म कर दूं कि Realme 9i और Realme 9Pro Plus Pro Plus smartphone भी आने वाला है। ये दोनों स्मार्टफोन आज यहाँ पर TKDN certification site पर ऑनलाइन सर्टिफाई हो गए हैं, जिससे इन स्मार्टफोन के कुछ जो फीचर्स हैं वो फिलहाल यहाँ पर कंफर्म हो गए हैं। और यहाँ पर इन फीचर्स को देख करके मैं काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट हुआ, क्योंकि हमारी एक्सपेक्टेशन कुछ और है और यहाँ पर Realme ला कुछ और रही है। मुझे विश्वास ही नहीं हुआ इसके बारे में। अब यहाँ पर TKDN पर जाने के बाद में ये जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर कंफर्म हो गई हैं कि Realme 9i और Realme 9Pro Plus जो स्मार्टफोन है वो 4G smartphone है, ना कि 5G smartphone है। अब यार मतलब हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि Realme 9 series पूरी इस बार 5G होने वाली है। 9i तो ठीक है, 4G आई इसमें कोई बात नहीं है, 9i लोएस्ट वेरिएंट है, लेकिन यहाँ पर 9Pro Plus जो कि सबसे हाईएस्ट वेरिएंट होने वाला है, इसमें भी अगर 4G इस बार भी कर देंगे तब तो इसका कोई मतलब ही नहीं रहेगा। लेकिन लेकिन दोस्तों यहाँ पर मुकुल शर्मा ने यह भी कहा है कि कभी-कभी TKDN पर जो 5G smartphone है उनको भी 4G smartphone शो किया जाता है, तो ऐसे में कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और रियल और Realme ने भी ये चीज़ें यहाँ पर कहीं ना कहीं कंफर्म की हैं। माधव सेठ ने खुद ही कंफर्म किया है कि Realme के जितने भी स्मार्टफोन 15,000 से ऊपर की प्राइस पॉइंट पर आने वाले हैं वो सभी के सभी स्मार्टफोन 5G होंगे। तो ऐसा तो है नहीं कि Realme 9 Pro Plus जो है वो पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे आएगी, 9 Pro Plus है यानी 9 Pro से भी ऊपर इस ये वेरिएंट रहेगा, तो इसकी जो प्राइस है वो आपको बीस हज़ार के आसपास ही देखने को मिलेगी। तो ऐसे में यहाँ से भी जो चीज़ें वो कंफर्म होती हैं कि Realme 9 Pro Plus smartphone एक 5G smartphone ही होगा। तो ये कुछ डिटेल है। उसके साथ में Realme 9i smartphone एक 4G smartphone होने वाला है, और अगर Realme 9i 4G smartphone होता है तो इसमें आपको देखने को मिलेगा MediaTek का प्रोसेसर, और यहाँ पर इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल जाएगा MediaTek Helio G96 का प्रोसेसर, जो कि हाल ही में फिलहाल यहाँ पर MediaTek की तरफ से रिलीज किया गया है। तो ये कुछ डिटेल निकल करके आई है इन स्मार्टफोन के बारे में। काफ़ी लोग मुझे कमेंट करने लगे कि यार Realme 9 Pro Plus भी 4G होने वाला है इस बार भी, तो इसका कोई मतलब ही नहीं रहेगा। तो ऐसे में Realme 9 Pro Plus smartphone एक 5G smartphone ही होगा, जो भी अभी तक की डिटेल है। इसके साथ दोस्तों अगर बात करें इन स्मार्टफोन के लॉन्च के बारे में, तो यहाँ पर सुबह सुबह मुकुल शर्मा ने ही कंफर्म किया था कि Realme 9 series के जो स्मार्टफोन है वो अभी से मतलब बहुत जल्दी आने वाले हैं, अभी से बहुत जल्दी लॉन्च होने वाले हैं। तो इसका मतलब ये जो स्मार्टफोन है वो कहा जा रहा है कि 26 जनवरी से पहले पहले यहाँ पर इंडिया में लॉन्च हो जाएंगे।
जिनमें पॉसिबल है कि Realme 9i जो स्मार्टफोन है वो Realme 9 series का पहला स्मार्टफोन होगा जो कि यहाँ पर इंडिया में लॉन्च होगा। तो 26 जनवरी के से पहले, 26 जनवरी से पहले Realme 9i smartphone यहाँ पर इंडिया में आपको देखने को मिलने वाला है, ऐसी कुछ र्यूमर्स यहाँ पर निकल करके आ रहे हैं। तो फाइनली ये है कुछ डिटेल, मैंने सोचा जरूर से आपके साथ में शेयर करना चाहिए। काफ़ी लोग कंफ्यूज थे, 5G है 4G है, तो मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया। अब आपका क्या ओपिनियन है इन स्मार्टफोन के बारे में, अपना ओपिनियन मुझे जरूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और अगर Realme 9 Pro Plus smartphone 4G smartphone होता है तो आप कौन सा प्रोसेसर एक्सपेक्ट करेंगे इस स्मार्टफोन में, जरूर से अपना ये भी ओपिनियन मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो यार वीडियो को लाइक करिएगा। इसके साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।